देखिए, मालेगांव शहर 85 परसेंट लोग यहाँ पर मिडल क्लास है, मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखने वाली आबादी है। लोग छोटा मोटा कारोबार करते हैं, साइकिल का पंचर लगाना, अंडे की गाड़ी लगाना और भी दीगर ऐसे छोटे मोटे कारोबार है। हुकूमत की तरफ से अभी जुज़वी लॉकडाउन लगाया गया। हर निकलता, हर सुबह का निकलता हुआ सूरज एक नई गाइडलाइन लेकर के निकल रहा है महाराष्ट्र के अंदर। इससे पहले रियासती सरकार ने ये कहा था कि रियासत के लोगों को कोरोना से लड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए और कोरोना के साथ ज़िंदगी गुजारने की आदत डाल लेनी चाहिए। लोग कोरोना से, अब सवाल ये पैदा होता है कि कोरोना से हम कैसे लड़ेंगे। कोरोना से लड़ने के लिए उसका सिर्फ हल लॉकडाउन नहीं है। मेरा ऐसा मानना है कि हॉस्पिटल एतबार से हुकूमत को ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए, ट्रीटमेंट सही से मिलना चाहिए, हॉस्पिटल के अंदर डॉक्टरों का इंतज़ाम अच्छे से होना चाहिए। उसका हल सिर्फ लॉकडाउन नहीं है। अब हुकूमत ने यह कहा था कि रियासत के लोगों को कोरोना के साथ ज़िंदगी गुजारने की आदत डाल लेनी चाहिए। अब कभी कोरोना के साथ ज़िंदगी गुजारने की आदत डाल लेनी चाहिए, लोग कोरोना के साथ ज़िंदगी गुजारने की आदत डाल रहे हैं तो इसका मतलब ये अब उसके लिए ऐसा हो जाएगा कि आप मुकम्मल तौर से अगर आप लॉकडाउन लगा देते हैं तो ये जो छोटे मोटे कारोबार करने वाले लोग हैं, गरीबी सतह से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, जो रोज़ाना कमाते हैं, रोज़ाना खाते हैं, उनका क्या होगा? हुकूमत को उनकी तरफ भी कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए, उनका भी ख्याल रखना चाहिए। अभी मालेगांव शहर के अंदर एक अभी ऐसा लॉकडाउन लगा दिया गया कि 30 अप्रैल तक के टोटल दुकानें पूरी तरीके से बंद करने का आदेश दे दिया गया। शहर के सियासी लीडरान आए, किदवाई रोड के ऊपर भी बहुत ढेर सारे लोगों ने गिरफ्तारी दी। वहाँ पर ऐसा हो गया कि ऐसा एक माहौल ऐसा बन गया कि शहीदों की यादगार के पास से पुलिस की गाड़ी में बैठ करके अंबेडकर के पुतले की तरफ से जाने का और शिवाजी पुतले की तरफ से उतर करके आ जाने का, ये हमारा तरीका नहीं है, हमारा मिजाज नहीं है और ये हमारे मिजाज से मुताबिकत भी नहीं रखता। हमने इससे पहले भी सीएम को भी ईमेल किया है और अभी हम लोग यहाँ पर एडिशनल कलेक्टर के पास भी हमारी ये मांग लेकर के आए हैं कि भाई कोरोना से लड़ने के लिए लॉकडाउन उसका हल नहीं है। हमारा ऐसा मानना है कि उसका हल लॉकडाउन नहीं है, उसका हल ये है कि आप हॉस्पिटल के एतबार से ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करें, वैक्सीन का इंतज़ाम किया जाए और भी कोरोना की जितनी भी उसकी इंजेक्शन से है उसको लाया जाए और गैस वहाँ पर जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का इंतज़ाम किया जाए, डॉक्टर का इंतज़ाम किया जाए, पेशेंट को अच्छा ट्रीटमेंट मिले। उसका हल लॉकडाउन नहीं है। अगर आप लॉकडाउन लगा देते हैं तो उससे ये होगा कि गरीबी सतह के लोग और ज़्यादा गरीब हो जाएंगे, लोग भुखमरी का शिकार हो जाएंगे। हुकूमत कभी लॉकडाउन लगा रही है तो फिर गरीबों का भी ख्याल रखना चाहिए। आप रात धर्म निभाइए, ये MDF की मांग है और हम लोग यही निवेदन लेकर के आज यहाँ पर आए। हमने यहाँ पर एडिशनल कलेक्टर को निवेदन भी दिया है, लेटर भी दिया है और उसके हमने मांग की है कि भाई इसके ऊपर वो कॉन्सेंट्रेट करें।